नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का To The Point channel में स्वागत है। दोस्तों आज के इस क्लास में CTET एग्जाम के लिए haward गार्डनर से संबंधित प्रीवियस ईयर एग्जाम में जितने भी प्रश्न पूछे गए थे उन सभी प्रश्नों को आज के इस क्लास में देखेंगे। आप सभी लोग इस क्लास को पूरा ध्यान से देखिए क्योंकि यह क्लास आपके CTET एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, किस विचारक ने इस बात को नकारा है कि बुद्धि एकल इकाई है और कई पृथक स्वतंत्र बुद्धियों का सिद्धांत भी प्रतिपादित किया है? ऑप्शन है जीन पियाजे, haward gardner, Lev Vygotsky, Lawrence Kohlberg. देखिए दोस्तों, haward गार्डनर ने इस बात को नकारा है कि बुद्धि एकल इकाई है और दोस्तों इन्होंने कई पृथक स्वतंत्र बुद्धियों का सिद्धांत भी प्रतिपादित किया है। बी ऑप्शन आपका राइट है। याद रखिएगा, बहुविमात्मक प्रज्ञा या बहुबुद्धि का सिद्धांत haward गार्डनर द्वारा प्रतिपादित किया गया था और दोस्तों गार्डनर के अनुसार बुद्धि का स्वरूप एकांकी ना होकर बहुप्रकारी होता है, इसे भी आप लोग याद रखिएगा। दूसरा प्रश्न देखेंगे, एक बच्चे में दूसरों की नीयत और इच्छाओं को समझने की योग्यता है, यह बुद्धि के किस स्वरूप को दर्शाती है? तो देखिए दोस्तों, यह बुद्धि के अंतरावैयक्तिक स्वरूप को दर्शाती है, इसलिए बी ऑप्शन राइट है। देखिए दोस्तों, अंतरावैयक्तिक बुद्धि इस बात को दर्शाती है कि एक व्यक्ति दूसरों को समझने और व्यवहार करने में कितना कुशल है, जबकि दोस्तों अंतःवैयक्तिक बुद्धि में वे व्यक्ति आते हैं जो अपनी भावनात्मक स्थिति और प्रेरणाओं से अवगत होने में अच्छे होते हैं। यहाँ पर दोस्तों बी ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट प्रश्न है, haward गार्डनर के सिद्धांत में किस बुद्धि वाले व्यक्ति वनस्पतियों और जीवों की विभिन्न प्रजातियों की सुंदरता को पहचान सकते हैं और जान सकते हैं? तो यहाँ पर दोस्तों आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन, प्रकृतिवादी। याद रखिएगा, जिन व्यक्तियों में प्राकृतिक चीजों को जानने समझने की ज्यादा बौद्धिक योग्यताएं होती हैं उन्हें प्राकृतिक बुद्धि वाले व्यक्ति कहा जाता है, जैसे कि किसान, वनस्पति वैज्ञानिक आदि। तो यहाँ पर दोस्तों बी ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट प्रश्न है, haward गार्डनर के सिद्धांत में सोच को व्यक्त करने के लिए धारा प्रवाह और लचीले ढंग से भाषा का उपयोग करने की क्षमता किस बुद्धि की विशेषता है? देखिए दोस्तों, haward गार्डनर के सिद्धांत में सोच को व्यक्त करने के लिए धारा प्रवाह और लचीले ढंग से भाषा का उपयोग करने की क्षमता भाषाई बुद्धि की विशेषता है, इसलिए ए ऑप्शन राइट है। याद रखिएगा, भाषाई बुद्धि के अंतर्गत ऐसे व्यक्ति आते हैं जिनमें भाषा प्रवाह और अपनी बात को किसी के समक्ष रखने की क्षमता होती है, जैसे कि कवि, लेखक आदि। यहाँ पर दोस्तों ए ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे, haward gardner के अनुसार निम्न में से कौन सा कथन सही है? पहला है बुद्धिमत्ता को परिपोषित व विकसित नहीं किया जा सकता। दूसरा है हर व्यक्ति में विविध प्रकार की बुद्धिमत्ताएं होती हैं। तो यहाँ पर दोस्तों दूसरा विकल्प बिल्कुल सही है, हर व्यक्ति में विविध प्रकार की बुद्धिमत्ताएं होती हैं। यहाँ पर दोस्तों बी ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे, सभी प्रश्न ध्यान से देखते हुए चलिए। हॉवर्ड गार्डनर के अनुसार वह व्यक्ति जिसमें दूसरों की मंशाओं, भावनाओं और व्यवहारों को समझने व उनके साथ संबंध बनाने की क्षमता होती है, उनमें कौन सी बुद्धि होती है? तो उनमें दोस्तों अंतर्वैयक्तिक बुद्धि होती है, इसे याद रखिएगा। बी ऑप्शन आपका राइट है। उदाहरण के लिए मनोवैज्ञानिक और परामर्शदाता, इनमें दोस्तों अंतर्वैयक्तिक बुद्धि होती है। बी ऑप्शन आपका राइट है। हॉवर्ड गार्डनर के सिद्धांत में किस बुद्धि के व्यक्तियों में अपनी पहचान, मानव अस्तित्व और जीवन के अर्थ के बारे में संवेदनशीलता होती है? तो देखिए दोस्तों, अंतःवैयक्तिक बुद्धि वाले व्यक्तियों में अपनी पहचान, मानव अस्तित्व और जीवन के अर्थ के बारे में संवेदनशीलता होती है, इसलिए डी ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न में से कौन सी व्याख्या हॉवर्ड गार्डनर द्वारा प्रतिपादित तार्किक गणितीय बुद्धि का उल्लेख करती है? ऑप्शन है मानवीय अस्तित्व के मामलों पर सोचने का सामर्थ्य व संवेदनशीलता, ध्वनि व ताल के प्रति संवेदनशीलता, स्थानों के पैटर्न को पहचानने व उनमें फेरबदल करने की क्षमता, समस्याओं को तर्कपूर्ण तरीके से विश्लेषण करने व मसलों की वैज्ञानिक दृष्टि से विवेचन करने की क्षमता। तो देखिए दोस्तों, तार्किक गणितीय बुद्धि का उल्लेख चौथा ऑप्शन करता है, समस्याओं को तर्कपूर्ण तरीके से विश्लेषण करने व मसलों की वैज्ञानिक दृष्टि से विवेचन करने की क्षमता। डी ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न में से कौन सी विशेषता हॉवर्ड गार्डनर द्वारा प्रतिपादित अंतर्वैयक्तिक बुद्धि का आलेख करती है? ऑप्शन है मौखिक व लिखित भाषा के प्रति संवेदनशीलता, ध्वनि व ताल के प्रति संवेदनशीलता, दूसरों के विचारों व इच्छाओं को समझने की क्षमता। तो देखिए दोस्तों, दूसरों के विचारों व इच्छाओं को समझने की क्षमता हॉवर्ड गार्डनर द्वारा प्रतिपादित अंतर्वैयक्तिक बुद्धि का आलेख करती है, इसलिए सी ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे, हॉवर्ड गार्डनर के बहुबुद्धि सिद्धांत के अनुसार किस बुद्धि वाले व्यक्ति अमूर्त विचार के साथ कार्य कर पाते हैं तथा प्रतीकों का हेर फेर कर समस्या समाधान कर सकते हैं? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन, तर्कशास्त्री गणितीय। हॉवर्ड गार्डनर के बहुबुद्धि सिद्धांत के अनुसार तर्कशास्त्री गणितीय बुद्धि वाले व्यक्ति अमूर्त विचार के साथ कार्य कर पाते हैं तथा प्रतीकों का हेर फेर कर समस्या समाधान कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों सी ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट प्रश्न है, हॉवर्ड गार्डनर के सिद्धांत के अनुसार एक कक्षा में तरह तरह की अध्यापन रणनीतियों का इस्तेमाल होना जरूरी है क्योंकि, देखिए दोस्तों हॉवर्ड गार्डनर के सिद्धांत के अनुसार एक कक्षा में तरह तरह की अध्यापन रणनीतियों का इस्तेमाल होना जरूरी इसलिए है क्योंकि यह बहुबौद्धिकता को निष्पादित करने में मददगार है। यहाँ पर दोस्तों ए ऑप्शन आपका राइट है। नेक्स्ट प्रश्न है, हॉवर्ड गार्डनर के अनुसार निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? पहला है, बुद्धिमत्ता एक स्थिर तथा अस्थायी विशेषता है। तो दोस्तों यह बिल्कुल भी सही नहीं है और यही आपको बताना था। पहला ऑप्शन आपका राइट है। देखिए दोस्तों हॉवर्ड गार्डनर के अनुसार बुद्धिमत्ता एक स्थिर तथा अस्थायी विशेषता बिल्कुल नहीं है, बल्कि बुद्धि का स्वरूप एकाकी ना होकर के बहुप्रकारी होता है, अर्थात इसमें कई भिन्न भिन्न प्रकार की बुद्धियों का अस्तित्व होता है। तो यहाँ पर दोस्तों ए ऑप्शन आपका राइट है। नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे, निम्न में से किसने सामान्य बुद्धि के विचार को नकारा और बुद्धि को अनेक विशिष्ट संसाधन संक्रियाओं के पदों के रूप में परिभाषित किया है? देखिए दोस्तों हॉवर्ड गार्डनर ने सामान्य बुद्धि के विचार को नकारा और बुद्धि को अनेक विशिष्ट संसाधन संक्रियाओं के पदों के रूप में परिभाषित किया है, इसलिए डी ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट प्रश्न है, कौन सा बुद्धि कौशल उस कौशल की ओर संकेत करता है जो कि दूसरों के मनोदशाओं, स्वभावों और आशयों को पहचानता है तथा उन पर उपयुक्त प्रतिक्रिया देता है? तो देखिए दोस्तों अंतर्वैयक्तिक बुद्धि कौशल उस कौशल की ओर संकेत करता है जो कि दूसरों के मनोदशाओं, स्वभावों और आशयों को पहचानता है तथा उन पर उपयुक्त प्रतिक्रिया देता है। तो यहाँ पर दोस्तों ए ऑप्शन आपका राइट है। नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे, सभी प्रश्न आप लोग ध्यान से देखते हुए चलिए। नीता सभी प्रकार के जानवरों, पौधों, धातुओं और खनिजों की पहचान और वर्गीकरण कर सकती है। हॉवर्ड गार्डनर के बहुबुद्धि सिद्धांत के अनुसार वह कौन सी बुद्धि का प्रदर्शन कर रही है? तो देखिए दोस्तों नीता प्रकृतिवादी बुद्धि का प्रदर्शन कर रही है, इसलिए बी ऑप्शन राइट है, क्योंकि दोस्तों प्रकृतिवादी बुद्धि के द्वारा वनस्पतियों या जीवों की पहचान और वर्गीकरण में सुविधा होती है। तो यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट प्रश्न है, हॉवर्ड गार्डनर के बहुबुद्धि सिद्धांत के अनुसार यदि कक्षा में कोई बच्चा सहकर्मी समूह के स्वभाव, इरादों और मनोदशाओं के प्रति उचित प्रतिक्रिया देने में सक्षम है तो वह किस प्रकार की बुद्धि रखता है? तो वह दोस्तों अंतर्वैयक्तिक बुद्धि रखता है, इसलिए सी ऑप्शन राइट है। अंतर्वैयक्तिक दूसरे व्यक्तियों के सूक्ष्म व्यवहारों को जानने की योग्यता है, इसे आप लोग याद रखिएगा, सी ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट प्रश्न है, हॉवर्ड गार्डनर के बहुबुद्धि सिद्धांत के अनुसार इनमें से कौन सी बुद्धि जटिल आंतरिक भावनाओं को पहचानने और उनका प्रयोग करके अपने आचरण को दिशा देने की योग्यता से संबंधित है? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन, अंतःवैयक्तिक बुद्धि। हॉवर्ड गार्डनर के बहुबुद्धि सिद्धांत के अनुसार अंतःवैयक्तिक बुद्धि जटिल आंतरिक भावनाओं को पहचानने और उनका प्रयोग करके अपने आचरण को दिशा देने की योग्यता से संबंधित है। बी ऑप्शन आपका राइट है। नेक्स्ट प्रश्न है, बहुआयामी बुद्धि का सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया है? तो देखिए दोस्तों, बहुआयामी बुद्धि का सिद्धांत हॉवर्ड गार्डनर द्वारा दिया गया है, इसलिए ए ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट प्रश्न है, हॉवर्ड गार्डनर के बहुआयामी बुद्धि के सिद्धांत के अनुसार निम्न में से किसका प्रयोग दृष्टिगत जगत को सही तरह से अनुभव करने की योग्यता और अपने आरंभिक अनुभवों में परिवर्तन लाने की योग्यता के लिए किया गया है? तो देखिए दोस्तों, स्थानिक बुद्धि का प्रयोग दृष्टिगत जगत को सही तरह से अनुभव करने की योग्यता और अपने आरंभिक अनुभवों में परिवर्तन लाने की योग्यता के लिए किया गया है, इसलिए बी ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट प्रश्न है, हॉवर्ड गार्डनर के बहुबुद्धि सिद्धांत के अनुसार यदि किसी व्यक्ति में दूसरों के अभिप्राय, भावनाएं और व्यवहार को समझने की योग्यता है तो उसमें निम्न में से कौन सी बुद्धि कही जाएगी? देखिए दोस्तों, हॉवर्ड गार्डनर के बहुबुद्धि सिद्धांत के अनुसार यदि किसी व्यक्ति में दूसरों के अभिप्राय, भावनाएं और व्यवहार को समझने की योग्यता है तो उसमें अंतर्वैयक्तिक बुद्धि कही जाएगी। डी ऑप्शन आपका राइट है। नेक्स्ट प्रश्न है, हॉवर्ड गार्डनर के अनुसार किसी अन्य व्यक्ति के मनोदशा, स्वभाव और प्रवृत्ति को समझकर प्रतिक्रिया देने की योग्यता को किस नाम से जाना जाता है? देखिए दोस्तों, हॉवर्ड गार्डनर के अनुसार किसी अन्य व्यक्ति के मनोदशा, स्वभाव और प्रवृत्ति को समझकर प्रतिक्रिया देने की योग्यता को अंतर्वैयक्तिक बुद्धि के नाम से जाना जाता है। सी ऑप्शन आपका राइट है। जबकि दोस्तों, जो व्यक्ति अपनी भावनाओं, उद्देश्यों और इच्छाओं के बारे में जागरूक होते हैं उन्हें अंतःवैयक्तिक बुद्धि कहा जाता है। तो यहाँ पर दोस्तों सी ऑप्शन आपका राइट है। इस प्रकार से दोस्तों आज की यह क्लास यहीं पर समाप्त होती है। ये सभी प्रश्न प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे गए थे। ऐसे ही प्रश्न CTET एग्जाम में जरूर देखने को मिलेगा। आशा है यह क्लास आपको अच्छा लगा है। अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, दोस्तों में शेयर करिए और comment में लिखकर जरूर बताइए।